Hello everyone, welcome to learning book. Learning book पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम जो अपने छूटे हुए Current Affairs हैं उससे संबंधित वीडियोस को कवर करेंगे। उसी क्रम में ये पहला वीडियो होगा। इस वीडियो में हम पहली और दूसरी November 2020 से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। वैसे छूटे तो अपने अक्टूबर के भी कई दिनों के Current Affairs हैं, लेकिन हम एक सीक्वेंस में कवर करेंगे जो अपने इधर छः दिनों के November में छूटे हुए हैं, पहली से छठी November तक, सातवीं November से लगातार कंटिन्यू किया गया था। फिर तो पहली और दूसरी November का कवर किया जाएगा आज, फिर अल्टरनेट डे पे जब पूरा November का कवर हो जाएगा तो फिर हम अक्टूबर में जो अपने चार वीडियो छूटे हैं उसको कवर करेंगे। और इस वीडियो में हम पहली और दूसरी November से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, उत्तराखंड की पहली रामसर साइट का नाम बताइए जिसे हाल ही में मान्यता मिली है। देखो, सबसे पहले जानते हैं रामसर साइट क्या होता है, फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। रामसर साइट, देखो एक भूमि होती है, वेटलैंड बोलते हैं उसे, नम भूमि बोलते हैं। इसको फिगर से समझते हैं। वेटलैंड दो तरीके का होता है, एक स्वैम्प बोलते हैं, दूसरे को मार्श बोलते हैं। जो स्वैम्प वेटलैंड होता है यहाँ पे पेड़ पौधे होते हैं, मतलब वुडी ट्री होते हैं जिसमें लकड़ियाँ पाई जाती हैं। जबकि जो मार्श होता है इसमें क्या होते हैं, ये पौधे छोटे-छोटे होते हैं, ये झाड़ियाँ होती हैं या फिर घास होते हैं, और दोनों में पानी की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। और अभी क्या है, इंडस-, इंडस्ट्रीज़ बढ़ रही हैं और पॉपुलेशन पूरे विश्व का बढ़ रहा है, उससे क्या है ये वेटलैंड खतरे में थे। और इसके लिए 1971 में ईरान का एक शहर है जिसका नाम है रामसर। रामसर में सारे देश इकट्ठा हुए और एक कन्वेंशन हुआ और उस कन्वेंशन पे साइन किया सभी देशों ने, जिसे रामसर कन्वेंशन बोलते हैं या फिर कन्वेंशन ऑन वेटलैंड बोला जाता है। ये 1971 में ईरान के शहर रामसर में आयोजित हुआ था। इसमें इसी वेटलैंड को, इसी स्वैम्प एरिया या फिर मार्श एरिया को बचाने से संबंधित, इसको प्रिजर्व करने से संबंधित है। क्या है कि क्यों ये ज़रूरी होते हैं प्रिजर्व होना? देखो, इससे एक तो जो रिचार्ज होता है ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर मतलब कि रिचार्ज होता है। अगर कोई स्वैम्प एरिया है, यहाँ पे देखो पानी इकट्ठा है तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज होने का मतलब कि जो अंडरग्राउंड वाटर होता है उसका लेवल बढ़ता है। दूसरा, इससे मछलियाँ लोग पकड़ते हैं तो ये भोजन के भी काम आता है, ये लोगों को सूखे से बचाने के काम आता है। साथ ही साथ बाढ़ के पानी को ये अपने पास एकत्रित करता है तो बाढ़ से भी बचाने का काम करता है। और क्या काम कर सकता है ये, इसके पास एक ख़ास बात होती है जो वेटलैंड होते हैं कि यहाँ के जो पेड़ पौधे हैं इनका जो कि स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके से होता है कि ये जो एटमॉस्फेयर में कार्बन है उसको शोषित कर लेता है, तो ये एटमॉस्फेयर के कार्बन को शोषित करने का काम भी करते हैं। और साथ ही साथ जब इसे रामसर साइट का एक टैग मिल जाता है तो फिर यहाँ पे पर्यटन का विकास होता है। कैसे पर्यटन का विकास होगा? देखो रामसर साइट ये पूरा इंटरनेशनल लेवल पे फेमस हो जाएगा, सारी की सारी मैगजीन में कवर किया जाएगा, कई सारे पत्रिकाओं में, न्यूज़पेपर में निकलेगा। तो ये पर्यटन के विकास में भी मदद करता है, जो जिससे ये साइट पॉपुलर हो जाती है। रामसर साइट मिलने के बाद ये साइट पॉपुलर हो जाती है, पर्यटन का विकास होता है और इसके संरक्षण के लिए पैसे आने लगते हैं, तो फिर इसको संरक्षित किया जाता है। यही रामसर कन्वेंशन होता है। और अभी हाल ही में दो रामसर कन्वेंशन इंडिया को दिया गया है, जिसमें एक तो है बेगूसराय में एक झील है जिसका नाम है कंवर झील, ये भी रामसर साइट घोषित किया गया। और दूसरा जो कि उत्तराखंड में है, ये Asan conservation reserve, option C correct हो जाएगा। ये उत्तराखंड की पहली रामसर साइट होगी। और टोटल रामसर साइट पूरे इंडिया में अब 39 हो गई है, पहले 37 थी, दो नई मिली, जिसमें से एक पे तो आप ये क्वेश्चन कर रहे हो कि उत्तराखंड की पहली रामसर साइट ये आसान कंजर्वेशन रिजर्व है, जबकि दूसरी जो रामसर साइट दी गई एक साथ दिए गए दोनों, वो बेगूसराय का कंवर झील है। तो होप कि भाई आपको समझ में आ गया होगा कि ये रामसर साइट होती क्या है, ये वेटलैंड से संबंधित होती है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए कोविरैप नामक एक नए डायग्नोस्टिक परीक्षण की खोज की है? देखो कोविरैप को खोजा है आईआईटी खड़गपुर ने और ये परीक्षण किट है, इससे टेस्ट किया जाएगा कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन का, और Indian Council of Medical Research ICMR ने भी इसको मान्यता दे दी है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, आईआईटी खड़गपुर इसका आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में कल मैंने आपको क्वेश्चन कराया था कि कोविड से संबंधित गेम किस आईआईटी ने बनाया है, ये है आईआईटी मद्रास। तो दो नए काम हैं आईआईटी के जो लेटेस्ट में है। एक तो कल मैंने आपको कराया, आईआईटी मद्रास ने कोविड से संबंधित जो है एंड्रॉयड गेम बनाया। इसका क्या मकसद है? इसका मकसद है कोविड से संबंधित गेम से जो बच्चे हैं उनके अंदर अवेयरनेस आएगा कि कोविड से हम कैसे बच सकते हैं, हाथ को सैनिटाइज करना, धुलना, मास्क लगाना। तो ये गेम के थ्रू अवेयरनेस फैलाया जा रहा है बच्चों के बीच में आईआईटी मद्रास के द्वारा। इसको कोविड गेम लॉन्च किया है आईआईटी मद्रास ने। और फिर आईआईटी खड़गपुर ने कोविरैप नामक एक नए डायग्नोस्टिक परीक्षण किट की खोज की है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और इस किट को, परीक्षण डायग्नोस्टिक किट को जो है आईसीएमआर ने मान्यता भी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने चंद्रमा पर पहली बार सेलुलर नेटवर्क बनाने के लिए किस कंपनी का चयन किया है? अमेरिकी एजेंसी ने चयन किया है नोकिया का। अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी जो नासा है, ये चांद पर मोबाइल नेटवर्क बनाने के लिए नोकिया का चयन किया है। है क्या कि नासा की एक योजना है कि नासा जो चांद का सतह है वहाँ पे मानव बस्ती बनाने की योजना है उसकी। उसी योजना के तहत वो वहाँ पे नेटवर्क भी चाह रहा है कि जो मानव बस्ती बनाई जाए वहाँ पे नेटवर्क भी बिछाया जाए और सेलुलर नेटवर्क हो, तो उसी के लिए नासा ने चयन किया है नोकिया का। अब नोकिया ने बताया कि 2022 के अंत से वे इस प्रोजेक्ट पे काम शुरू कर देंगे। नासा का चंद्रमा सतह पर मानव बस्ती बसाने की योजना के तहत ही वहाँ पे सेलुलर नेटवर्क बनाने की योजना है और उसी के लिए नासा ने नोकिया का चयन किया है और नोकिया के मुताबिक 2022 के अंत तक नोकिया इस प्रोजेक्ट पे काम शुरू भी कर देगा। नोकिया अपने भारत की मोबाइल बनाने वाली कंपनी है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के पहले गृह मंत्री का हाल ही में हैदराबाद में निधन हो गया, इनका क्या नाम था? तेलंगाना के गृह मंत्री जिनका भी निधन हुआ इनका नाम था Narasimha Reddy. Option C correct हो जाएगा। ये छिहत्तर वर्ष के आयु के थे। तेलंगाना ये अभी 2014 में नया राज्य बना, आंध्र प्रदेश को काट के ये नया राज्य बनाया गया 2014 में, सन 2014 में। और उसके पहले जो गृह मंत्री थे वो नरसिम्हा रेड्डी थे और लगातार दो बार से वहाँ पे 2014 यानी कि अभी छः साल ही हुआ, तो पहली बार भी मुख्यमंत्री वहाँ के बने थे के चंद्रशेखर राव, फिर इन्होंने दोबारा भी इलेक्शन जीता, तो अभी मुख्यमंत्री सिर्फ तेलंगाना के एक ही माने गए, लेकिन गृह मंत्री थे, इनका निधन हुआ। ये पूर्व गृह मंत्री थे, इस सरकार में गृह मंत्री ये नहीं थे। और के चंद्रशेखर राव वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और अपने दूसरे कार्यकाल को का वो पहला साल पूरा कर चुके हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। तेलंगाना 2014 में आंध्र प्रदेश को काट करके नया राज्य बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने पहली बार किस राज्य क्षेत्र में पंचायती राज अधिनियम को अपनाने के लिए मंजूरी दे दी है? सन 2019 5 अगस्त को संसद में धारा 370 और 35 ए, ये स्पेशल प्रोविज़न था जम्मू कश्मीर के लिए, इसको हटाने के बाद जम्मू कश्मीर को दो भागों में विभक्त किया था केंद्र सरकार ने। पहला जम्मू कश्मीर, दूसरा उसको तोड़ के लद्दाख नया बनाया गया। जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों ही यूनियन टेरिटरी घोषित कर दी गई। Jammu Kashmir union territory with legislative घोषित किया गया, जहां पे यानी कि चुनाव होंगे, और Ladakh union territory without legislative घोषित किया गया। अब वहाँ पे चुनाव होने हैं तो पंचायती राज अधिनियम को अपनाने की मंजूरी दे दी गई है केंद्र सरकार द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। पंचायती राज पंचायती राज अधिनियम को अपनाने की मंजूरी देने के बाद जम्मू कश्मीर में त्रिस्तरीय लोकतंत्र की स्थापना का रास्ता खुल गया है। त्रिस्तरीय लोकतंत्र मीन्स कि देखो, एक तो ये गांव स्तर पे लोकतंत्र हो जाएगा, वहाँ के लोग वोटिंग करके अपने जो ग्राम प्रधान होते हैं उनको चुनेंगे। और इसी में त्रिस्तरीय में ही एक तो मतलब कि एक लोकल, लोकल में आपका गांव स्तर और फिर शहर के जो नगर निकाय के चुनाव होते हैं, ये दोनों हो गए आपके लोकल गवर्नमेंट का। फिर दूसरे नंबर पे आता है स्टेट गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का जो सीएम होता है, और तीसरे नंबर पे आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो ये त्रिस्तरीय यही होता है, एक लोकल गवर्नमेंट, फिर दूसरे स्तर पर स्टेट गवर्नमेंट, तीसरे स्तर पर सेंट्रल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट में पंचायत और आपके नगर निकाय, ये दोनों इलेक्शन आते हैं। तो जब पंचायती राज अधिनियम को अपनाने की मंजूरी दी गई, इससे जम्मू कश्मीर में त्रिस्तरीय लोकतंत्र की स्थापना हो जाएगी अब। और जम्मू कश्मीर के इस समय लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा हैं और अभी वहाँ पे मुख्यमंत्री के लिए इलेक्शन नहीं कराया गया है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने किस खिलाड़ी को अपने home solution brand LG signature का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया है? ग्लोबल एम्बेसडर एलजी ने बनाया है लुइस हैमिल्टन को। लुइस हैमिल्टन ये ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं और छः बार इन्होंने फार्मूला वन रेसिंग टूर्नामेंट जीता है। आज ही मैं अभी इन पे एक क्वेश्चन और है यहाँ पे लुइस हैमिल्टन पे ही, उसको आगे कराऊंगा। छः बार जीता है और इनसे ज़्यादा जीतने वाले फार्मूला वन रेसिंग टूर्नामेंट सिर्फ एक खिलाड़ी हैं जिनका नाम है माइकल शुमाकर। उन्होंने सात बार फार्मूला वन रेसिंग टूर्नामेंट को जीता है। आज इन पे आपका लुइस हैमिल्टन पे एक क्वेश्चन और है, तो एक क्वेश्चन लुइस हैमिल्टन पे आप कर चुके हो कि एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने लुइस हैमिल्टन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ये ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पार्ले जी एग्रो कंपनी ने किस अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? प्रियंका चोपड़ा को पार्ले जी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अब आगे आने वाले कुछ समय में आप देखेंगे कि प्रियंका चोपड़ा पार्ले जी का ऐड कर रही हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने पुर्तगाल grand prix formula one race जीतकर अपने कैरियर की नाइन्टी सेकेंड जीत दर्ज करके माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को तोड़ दिया? देखो, माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को तोड़ा है लुइस हैमिल्टन, और लुइस हैमिल्टन को ही एलजी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। अभी ये क्वेश्चन आप कर चुके हो। देखो, अब लुइस हैमिल्टन ने कुल अभी तक तिरानबे जीत दर्ज कर ली है और इन्होंने कुल छः चैंपियनशिप जीती है। इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है माइकल शुमाकर का। लुइस हैमिल्टन ये ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं, जबकि माइकल शुमाकर ये जर्मन के रेसिंग ड्राइवर हैं। माइकल शुमाकर ने अब रेसिंग से संन्यास की घोषणा कर दी है। उन्होंने कुल इक्यानबे जीत दर्ज की अपने पूरे कैरियर के दौरान, जबकि लुइस हैमिल्टन का ने कुल तिरानबे जीत अभी तक दर्ज कर ली है। हालांकि उनकी बानवीं जीत थी पुर्तगाल grand prix formula one racing, अभी उन्होंने एक और जीता फिर तिरानबे हो गया, तो टोटल इक्यानबे जीता था माइकल शुमाकर ने जो कि जर्मनी के हैं, और लुइस हैमिल्टन ने टोटल तिरानबे जीता। जबकि अगर चैंपियनशिप की बात करें तो माइकल शुमाकर ने कुल सात चैंपियनशिप जीती है, जबकि लुइस हैमिल्टन अभी उनसे एक चैंपियनशिप पीछे हैं, छः चैंपियनशिप जीता है उन्होंने। तो टोटल में लुइस हैमिल्टन आगे हैं और चैंपियनशिप में अभी भी माइकल शुमाकर एक आगे हैं, क्योंकि छः जीता है लुइस हैमिल्टन ने और सात जीता है माइकल शुमाकर ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा कि लुइस हैमिल्टन ने माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को पुर्तगाल grand prix formula one race जीतकर तोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भूगर्भ जल प्राधिकरण ने पानी की बर्बादी और बेवजह इस्तेमाल पर रोक लगाने हेतु तो कितना दंड निर्धारित किया है? इन्होंने एक लाख रुपए का जुर्माना और पाँच साल तक की जेल का दंड निर्धारित किया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड ये फरीदाबाद हरियाणा में है इसका हेडक्वार्टर, और सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी जो है इसने पानी की बर्बादी को रोकने के लिए ही इस जुर्माना और जेल दोनों की सज़ा निर्धारित की है। है क्या कि ज़्यादा पानी की बर्बादी से क्या होता है, ग्राउंड वाटर लेवल कम हो जाता है और फिर आपको पीने के पानी की भी समस्या उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि देखो ग्राउंड वाटर से ही हम ज़्यादातर पानी पीने के लिए निकालते हैं, तो फिर पीने के पानी की भी समस्या उत्पन्न हो जाती है। और आगे आने वाले समय में एक चेन के तहत ये शिकायत दर्ज की जा सकेगी, इसके लिए भी इन्होंने अपने नियम कानून बनाने शुरू कर दिए हैं। यानी आगे आने वाले समय में अगर कोई पानी बर्बाद करता है तो उसे एक लाख तक का जुर्माना और पाँच साल तक की जेल की सज़ा काटने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना की शुरुआत की है? देखो आदर्श कृषि ग्राम योजना की शुरुआत की है उत्तराखंड की सरकार ने। इसके तहत पहले दो लाख रुपए तक का लोन दिया जाता था ऋण मुक्त, लेकिन अब क्या है कि तीन लाख तक का लोन ऋण मुक्त देगा उत्तराखंड सरकार। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसका क्या है कि किसानों को उत्पादकता बढ़ाने के लिए उनको मशीनीकृत खेती करना और वैज्ञानिक खेती करने के लिए भी इस योजना के तहत उनको प्रशिक्षित किया जा रहा है। लोन तो दिया ही जा रहा है, तीन लाख तक का लोन दिया जाएगा ऋण मुक्त लोन, और साथ ही साथ वैज्ञानिक खेती और मशीनीकृत खेती करने के लिए उनको प्रशिक्षित किया जा रहा है। इसी तरीके की किसानों से संबंधित और योजनाएं जो हैं उनको भी यहाँ पे देख लेते हैं। मध्य प्रदेश ने मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना चलाई है, जो कि इस योजना के तहत क्या है कि हर छः महीने में दो हज़ार रुपये किसानों के अकाउंट में मुख्यमंत्री के द्वारा भेजा जाएगा। मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना जो कि मध्य प्रदेश की है, इसके तहत साल में किसानों को चार हज़ार रुपये दिया जाएगा और हर छः महीने पे दो हज़ार रुपये की किस्त भेजी जाएगी। ये सेम वैसे है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसके तहत छः हज़ार रुपये पूरे साल में दिया जाता है तीन किस्तों में, और मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना मध्य प्रदेश की है जिसके तहत चार हज़ार रुपये दिया जाएगा पूरे साल में दो किस्तों में। और किसानों के लिए रायतू बंधु स्कीम पिछले साल चलाई थी तेलंगाना गवर्नमेंट ने। तो देखो तीन हो गया। एक आदर्श कृषि ग्राम योजना, ये उत्तराखंड की है, जिसके तहत किसानों को वैज्ञानिक खेती और मशीनीकृत खेती करने के लिए प्रशिक्षित किया जा रहा है। साथ ही साथ तीन लाख रुपए तक के लोन आदर्श कृषि ग्राम योजना के तहत ऋण मुक्त दिया जाएगा उत्तराखंड के किसानों को। मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना ये मध्य प्रदेश की योजना है, जिसके तहत पूरे साल में चार हज़ार रुपये की चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे और ये चार हज़ार रुपये दो किस्तों में मध्य प्रदेश के किसानों को दिया जाएगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना ये सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है और बहुत ही फेमस योजना है, जिसके तहत छः हज़ार रुपये प्रत्येक वर्ष दिया जाता है किसानों को डायरेक्ट उनके अकाउंट में, और ये छः हज़ार रुपये तीन किस्तों में दिए जाते हैं किसानों को। और रायतू बंधु स्कीम ये भी किसानों से संबंधित है जो कि तेलंगाना सरकार की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजराती फिल्मों के किस प्रसिद्ध संगीतकार एवं पूर्व भाजपा सांसद का तिरासी साल की उम्र में निधन हो गया? इनका नाम है Mahesh Kumar Kanodia. Option A correct हो जाएगा। और गुजरात के ही पूर्व सीएम केशुभाई पटेल जो कि भाजपा से संबंधित थे, इनका भी अभी हाल ही में निधन हो गया है और इस क्वेश्चन को भी मैंने आपको कराया था। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया में प्रभाव रखने वाले दस सबसे शक्तिशाली देशों में किस देश को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है? देखो सिडनी की, सिडनी का एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है लोवी इंस्टीट्यूट, इसने एशिया पावर इंडेक्स 2020 जारी किया और एशिया पावर इंडेक्स 2020 के अनुसार एशिया में प्रभाव रखने वालों में सबसे जो सबसे प्रभावशाली देश है वो अमेरिका है। अमेरिका ने, अमेरिका को जो अंक मिला वो मिला 81.6 और दूसरे स्थान पे एशिया में प्रभाव रखने वाला देश है चीन और इसे मिला है छिहत्तर दशमलव एक अंक, जबकि जापान इकतालीस अंक के साथ तीसरे स्थान पे है एशिया में प्रभाव रखने वालों में। और भारत ने रशिया और साउथ कोरिया को पीछे छोड़ते हुए भारत चौथे स्थान पे है। और भारत की जो अंक है भारत का वो है ninety thirty nine point seven. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पहले स्थान पे है अमेरिका, दूसरे स्थान पे है चाइना, तीसरे स्थान पे है जापान और चौथे स्थान पे है भारत। भारत की पिछले वर्ष जो रैंक थी भारत का जो पिछले वर्ष अंक था वो था इकतालीस अंक और इस वर्ष जो भारत का अंक है वो है 39.7। भारत का अंक घटा है लेकिन रैंक बराबर चौथी बनी हुई है। और इस एशिया पावर इंडेक्स को जारी करता है सिडनी का लोवी इंस्टीट्यूट। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। पहले स्थान पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे जापान, चौथे पे भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति मंत्रालय ने राष्ट्रीय संग्रहालय और गूगल कला और संस्कृति के सहयोग से लाइफ इन मिनिएचर परियोजना की शुरुआत की है। भारत के सांस्कृतिक मंत्री कौन है? भारत के सांस्कृतिक मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल हैं। देखो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अब समझते हैं क्या है ये योजना। इस योजना के द्वारा भारत के जो प्रसिद्ध लघु चित्र हैं उनको संग्रहित किया जाएगा। जैसे रामायण के, महाभारत के, कोई रॉयल फैमिली की कथा है उससे संबंधित लघु चित्र, पहाड़ी शैली के चित्र, चित्रों के संपूर्ण विवरण को इसमें प्रदर्शित किया जाएगा। कैसे? गूगल आर्ट की मदद से। गूगल आर्ट और राष्ट्रीय संग्रहालय की ये संयुक्त परियोजना है। इसमें गूगल आर्ट की लाइब्रेरी में डिजिटल तरीके से भारत के लघु चित्रों को संरक्षित किया जाएगा और पूरे विश्व भर में ऐसा हो जाएगा कि कोई भी पूरे विश्व में इन चित्रों को देखकर भारत की जो गाथा है, भारत का जो प्राचीन इतिहास है, उसे पूरे विश्व में कोई भी जान सकता है। इसी के लिए लाइफ इन मिनिएचर परियोजना शुरू की गई है। इसमें गूगल आर्ट और राष्ट्रीय संग्रहालय दोनों की ये संयुक्त परियोजनाएं होंगी। गूगल आर्ट और कल्चरल पूरी दुनिया के सांस्कृतिक धरोहर को डिजिटल रूप में अपनी लाइब्रेरी में संरक्षित करता है। उसी के तहत अब वो भारत के भी जो सारे के सारे रामायण, महाभारत, रॉयल कथा ये सब हैं उनको संरक्षित करेगा। मिनिएचर मीन्स होता ही है क्या आपका लघु चित्र। तो ये लघु चित्रों का संग्रह होगा जिससे पूरा विश्व अपना डिजिटल तरीके से देख सकेगा और भारत के जो प्राचीन इतिहास है उसके बारे में जान सकेगा। हमारे सांस्कृतिक मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाग्य लक्ष्मी योजना ये किस राज्य ने अभी हाल ही में लागू की है? देखो भाग्य लक्ष्मी योजना ये लागू नहीं नहीं हुई है, ये कर्नाटका में चल रही थी पहले से। हालांकि सेम नाम से उत्तर प्रदेश में भी चल रही है, सेम नाम है भाग्य लक्ष्मी योजना, लेकिन यहाँ पे ये कर्नाटका आंसर होगा। अभी बताता हूँ मैं क्यों। देखो कर्नाटका में ये चल रही थी पहले, ये एलआईसी के थ्रू सरकार जो गरीब परिवार में लड़कियां जब जन्म लेती थी तो उनके लिए कुछ एलआईसी की जाती थी, जिससे जब वो 18 साल की होती थी तो कर्नाटका सरकार द्वारा उन्हें एक लाख रुपए प्रदान किया जाता था। लेकिन अब एलआईसी के बजाय इंडिया पोस्ट, देखो एलआईसी भी इंश्योरेंस करती है और इंडिया पोस्ट भी इंश्योरेंस करती है, तो जो इसकी जो एजेंसी थी उसको गवर्नमेंट ने बदला है। पहले ये एलआईसी के तहत इंश्योरेंस करती थी, अब इंडिया पोस्ट के तहत इसको पुनर्जीवित किया गया है, या आप कह सकते हो पुनर्निर्मित किया गया है। और भाग्य लक्ष्मी योजना सेम है, 18 साल होने पे जो गरीब तबके के परिवार में लड़कियां जन्म लेती हैं उनको एक लाख रुपए दिया जाएगा कर्नाटका गवर्नमेंट की तरफ से। और भाग्य लक्ष्मी योजना ही उत्तर प्रदेश में भी चलाई जा रही है, जिसमें दो लाख रुपए दिया जाता है 21 साल पूरा होने पे बच्चियों के। तो दो लाख रुपए अगर दिया जा रहा है इक्कीस साल पूरा होने पे भाग्य लक्ष्मी योजना के तहत, तो ये कहाँ की योजना है? ये उत्तर प्रदेश की है। अगर 18 साल पूरा होने पे एक लाख दिया जा रहा है तो ये है कर्नाटका की योजना। हालांकि अगर सिर्फ ऐसा क्वेश्चन आएगा भाग्य लक्ष्मी योजना किस राज्य की है, तो कर्नाटका और उत्तर प्रदेश दोनों में से सिर्फ एक ही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेबनान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? लेबनान के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है साद एल दीन हरीरी को। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। लेबनान ये मिडिल ईस्ट एशिया का देश है, इसकी राजधानी बेरूत है और ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इन्होंने मुस्तफ़ा आदिब के स्थान को लिया। पहले मुस्तफ़ा आदिब लेबनान के प्रधानमंत्री थे, अब यहाँ के प्रधानमंत्री हो गए हैं Saad El Din Hariri. Next question है, G twenty anti corruption working group की पहली मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया जितेंद्र सिंह ने। जितेंद्र सिंह ये minister of development of north east region है, साथ ही साथ minister of state for PM office भी यही है। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी उधमपुर जम्मू कश्मीर है। और जी ट्वेंटी का जो अध्यक्ष देश है वर्ष 2020 के लिए ये है सऊदी अरब। देखो जो 20 देशों का ये ग्रुप है तो किस कोई एक देश अध्यक्ष देश होता है और वही सारी बैठकों को आयोजित करता है उस पूरे वर्ष के लिए। इस वर्ष का जो अध्यक्ष देश है जी ट्वेंटी का वो है सऊदी अरब। और ब्रिक्स, ब्रिक्स भी ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका पांच देशों का ग्रुप है। तो इसका अध्यक्ष देश कौन है 2020 के लिए? वो रशिया है। और इस बैठक में G twenty anti corruption working group की बैठक में भ्रष्टाचार यानी कि एंटी करप्शन के लिए जीरो टॉलरेंस नीति पर चर्चा की गई और इसमें भारत का प्रतिनिधित्व जितेंद्र सिंह ने किया। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य केंद्रीय स्वास्थ्य और कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में शीर्ष स्थान पे है? देखो, एनीमिया मुक्त भारत में शीर्ष स्थान पे है हरियाणा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। एनीमिया मुक्त भारत मीन्स, एनीमिया मीन्स कि खून की कमी लोग समझते हैं। जब ब्लड में आयरन की कमी हो जाती है तो उसे एनीमिया बोलते हैं। और हरियाणा में एनीमिया मुक्त भारत की सूचकांक में ये शीर्ष स्थान पे, यानी कि हरियाणा में सबसे कम लोग खून की कमी से ग्रसित हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है और मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कार्यक्रम को लागू करने के लिए भारत में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? प्रधानमंत्री ग्राम ग्राम सड़क योजना को लागू करने के लिए भारत में जो शीर्ष राज्य है ये है हिमाचल प्रदेश। और हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला? मंडी जिला। मंडी जिला जो है, यहाँ के जो गाँवें गांव हैं, विलेज हैं, इनकी रोडों को कनेक्ट कर दिया गया है ऐसी रोडों से जो सीधे शहर की तरफ जाती हैं। और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को लागू करने में पूरे इंडिया में सबसे उच्च स्थान पे रहा हिमाचल प्रदेश का मंडी जिला। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और एक क्वेश्चन और आता है, मनरेगा को वर्ष 2019 में कौन से राज्य ने सबसे अधिक लोगों को मनरेगा के तहत रोजगार दिया? तो वो राज्य था राजस्थान। और ग्राम सड़क योजना के तहत सबसे उच्च स्थान पे कौन सा राज्य रहा? ये मंडी रहा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य की स्तनपान कराने वाली माताओं और बच्चों की पोषण संबंधी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए शुरू किए गए डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम बताइए। इसका नाम है Tarang Suposhit Maharashtra. Option C correct हो जाएगा। और क्या है, देखो अभी एनीमिया होता है बच्चों को ना, खून की कमी हो जाती है, तो उन्हीं सब चीज़ों के पूर्ति के लिए पोषण अभियान अलग-अलग सरकार द्वारा अलग-अलग नाम से चलाया जाता है। उसी के तहत तरंग सुपोषित महाराष्ट्र अभियान चलाया गया महाराष्ट्र सरकार द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के व्यक्ति का नाम बताइए जिसे सेशल्स का राष्ट्रपति चुना गया है। भारतीय मूल के व्यक्ति जिसे सेशल्स का राष्ट्रपति चुना गया है, इनका नाम है Wavel Ramkalawan. Option B correct हो जाएगा। सेशल्स ये ईस्ट अफ्रीका का देश है, इसकी राजधानी विक्टोरिया है। और वेवल राम कलावन, देखो इनको, इनके फादर तो इंडिया से नहीं बिलोंग करते थे, लेकिन इनके ग्रैंडफादर ये बिहार इंडिया से बिलोंग करते थे और वहीं पे रहते थे, इसीलिए इन्हें भारतीय मूल का कहा गया है क्वेश्चन में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। वेवेल राम कलावन ये भारतीय मूल के हैं और इन्हें सेशल्स का नया राष्ट्रपति चुना गया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नए Current Affairs के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Keep study on learningbook. Thank you for watching this.